बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है redicals. Redicals क्या है? Group of atoms having some charge is called radicals. Group of atoms, जैसे दो तीन चार एटम्स बन के एक ग्रुप बनता है, तो group of atoms having some charge, उसके पास कुछ ना कुछ चार्ज हो, उसके ऊपर चार्ज हो, is called radicals. For example ammonium, ammonium N, उसका फार्मूला है N H four one plus. तो ये हमारे पास एक पॉजिटिव रेडिकल है। उसके बाद हमारे पास दूसरा एग्जांपल है hydroxide. Hydroxide O H negative, ये हमारे पास नेगेटिव रेडिकल है। अब ये रेडिकल आया कैसे बनता है? तो ये जो रेडिकल है वो वैलेंसी के बुनियाद पे बनता है, on the basis of valency. अब हमें पता है कि नाइट्रोजन की वैलेंसी माइनस थ्री होती है, प्लस फोर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की वैलेंसी वन होती है, यहाँ पे हमारे पास हाइड्रोजन फोर है तो हम फोर को मल्टीप्लाई करेंगे वन से, तो minus three plus four is equal plus one, क्योंकि प्लस फोर है माइनस थ्री है तो हमारे पास आंसर आएगा प्लस वन। उसके बाद हाइड्रोक्साइड है। हाइड्रोक्साइड में हमें पता है कि ऑक्सीजन की जो वैलेंसी है वो माइनस टू है, प्लस हाइड्रोजन की वैलेंसी वन, तो minus two plus one is equal minus one. तो ये हमारे पास एक पॉजिटिव रेडिकल है अमोनियम, और हाइड्रोक्साइड ओ एच नेगेटिव हमारे पास निगेटिव रेडिकल है। उसके बाद sulphite, sulphate, nitrite, nitrate, phosphite, phosphate. अब इस तरह से हमें, हमने इनको नाम क्यों दिया गया है? On the basis of oxygen. जिनके पास कम कम ऑक्सीजन होगी, लेस ऑक्सीजन होगी, उन, उनकी लास्ट में जो है वो हम I T E लगाएंगे, और जिनके पास लार्ज ऑक्सीजन होगी उनकी लास्ट में हम ए टी ई लगाएंगे। तो sulphite S O three, sulphate S O four. उसके बाद <clears throat> नाइट्राइट, तो इसमें जो है वो ऑक्सीजन दो है, नाइट्रेट के पास ऑक्सीजन थ्री है। फास्फाइट, फास्फाइट में P O three, phosphate P O four. उसके बाद है कार्बोनेट। कार्बोनेट, कार्बोनेट का फार्मूला है C O three minus two, इसके ऊपर चार्ज है। अब जब कार्बोनेट के साथ हम एक हाइड्रोजन को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा बाइकार्बोनेट। उसके बाद हमारे पास एक, एक और एग्जांपल है sulphate S O four minus two. अब इसके साथ भी हम एक हाइड्रोजन को अटैच करेंगे तो ये हो जाएगा bisulphate H S O four. इंशा इंशाल्लाह हम नेक्स्ट क्लास में जो है वो सिंपल शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं नाइन्थ क्लास में। Define free free radical, free radical क्या है, how free radicals are generated, free radicals किस तरह से जनरेट होते हैं या किस तरह से बनते हैं। Give some examples of free radical in the form of chemical reactions, in the form of chemical reaction free radicals के कौन से एग्जांपल्स हैं। तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में इन इनको डिस्कस करेंगे। ये नाइन्थ के पेपर में शॉर्ट क्वेश्चंस में आते हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।